विदियो करने मेरे सारी दını को मेरे समय वोर्लेoks्स लियर झो तो देखें सकुमान वह सब्सक्राइब निगा क baptizedi उंच मेंठीअ कुछें सम१े दोम औन जेवनों के ठोल के और पाल को उतली कि मेरे से कॉमें यौश बनाया की और मेमें । बच्चे के दांत निकलना शुरू होते हैं और दो साल की एज तक निकलते रहते हैं तो आप बच्चा जब जैसे ही 4 मन्त का हो जाए उसके बाद आप तिलिसमी मोती ले लीजे और बच्चे को पहना दीजे जब तक वो टीफिंग चल रहा है उसका 2-24 मन्त का बच्चा होता ह तक तक आप टी निकलना सस्टार्ट एंए लीजे को टीक हैं तो तब तक आप को पहना कर पहना सकते हैं एह स्थितन के निकलना तो थिंग होता है कि अभत नश्य का बना हो यह वैसे मोती प्लास्टिक होता है जब हम पर्चेस करेंग तो आप यह बहां से यह जो है ले सकते हैं दूसरी एक चीज आती है कि बहुत से लोग बोलते हैं कि यह अगर आपको अपने बच्चे के लिए तलिस्मी मोती लेना है तो मैंने अपने जो पहली वीडियो थी उसमे भी लिंक मेंशन कर दिया है आप डिरेक्ट ऐमेजॉन से खरीछ सकते हैं इसको मैंने अपने एक एक पाव्ण का लिंक भी शेर कहीए है वहां से खरीच सकते Qian कहें इस वीडियो में भी इसके दिसक्रिप्षिन को चेक करिएगा यहां पे लिंक मेंशन कर दूंगी बच्चे के लिए Bureau रहते कर मैंने उसके लिए मंगाया था और रियली उसके टीथ कब निकल गए मेरे को पता नीचला और भी बहुत सारे एफर्स करने होते हैं खाली एक तलस्मी मोती पहना देने से आप बच्चे के हाईजन का ध्यान नहीं रख रहे हैं आप बच्चे के खाने पीने का ध्यान नहीं चाहिताए उसके अगाइटसमी मोती और दिखाया है और इस फाले वीडियो में दिस्क्रीप्सक्शन में लिंक है। यह वीडियो में रिंक में छिंभ और उसमें है एक ये वीडियो में भी नाम से अप्लोड करूंगी इसमें पहां भी मिल जाएगा और कैसे भी करके क्योंकि मदर को काफी टेंचन हो जाती है बच्चे के टीजिन टाइम पर तो उनको काफी हैल्प मिल सके इसलिए ये वीडियो मुझे बनाना बढ़ रहा है और फिर भी आपके कुछ क्वेरीज होती है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा I hope मैं आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर सूँगी और अब लीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ओके थेंक्युमें